नमस्कार, आप देख रहे हैं AB Star News. मैं हूं आपके साथ सपना वर्मा। वक्त हो चला है देश लाइव का, जहां हम आपको बताते हैं देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के बारे में। पहली खबर कोरोना संक्रमण से जुड़ी है। देश भर में कोरोना के मामले लगातार तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। मामले हैं जो कि थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। बात की जाए अगर भारत में पिछले 24 घंटों की, तो यहाँ ढाई लाख से भी ज्यादा मामले इन दिनों सामने आए हैं। कोरोना की तीसरी लहर में ऐसा पहली बार हुआ है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि कोरोना के दो लाख चौंसठ हजार दो सौ दो नए मामले सामने आए हैं। हालांकि यहाँ राहत की बात यह है कि इस दौरान एक लाख नौ हजार तीन सौ पैंतालीस मरीज ठीक भी हुए हैं। देश में कोरोना सक्रिय मामलों की संख्या लगातार बारह लाख बहत्तर हजार तिहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक देश में गुरुवार के मुकाबले आज 6.7 प्रतिशत से ज़्यादा केस सामने आए हैं। गुरुवार को देश में दो लाख सैंतालीस हजार चार सौ सत्रह मामले सामने आए थे, जबकि आज ये संख्या दो लाख चौंसठ हजार दो सौ दो हो गई है। यानी कल के मुकाबले संक्रमितों की संख्या सोलह हजार सात सौ पिचासी बढ़े हैं। कोरोना के मामले लगातार तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। इसी कड़ी में भी मध्य प्रदेश में कोरोना विस्फोट हुआ है। आपको बता दें कि यहाँ पर देश भर में कोरोना के मामले जहाँ तेजी से बढ़ते जा रहे हैं, अब इसी कड़ी में मध्य प्रदेश में भी कोरोना विस्फोट का एक मामला सामने आया है। यहाँ कोरोना की गाज पुलिस कर्मियों पे गिरी है। पिछले 24 घंटे की अगर यहाँ बात की जाए तो यहाँ 80 पुलिसकर्मी संक्रमित पाए गए हैं। रोज पुलिस जवानों को कोरोना की चपेट में हर दिन लेते जा रहे हैं, जिसके बाद अब तक कुल 227 पुलिसकर्मी इसकी चपेट में आ चुके हैं। प्रदेश में हर दम ड्यूटी पर तैनात रहने वाले पुलिस जवानों पर एक बार फिर कोरोना के काले बादल यहां छाते हुए दिख रहे हैं। बड़े शहरों की अगर बात की जाए तो राजधानी भोपाल में 12 दिन के अंदर 48 पुलिस कर्मियों को कोरोना ने अपनी चपेट में ले लिया है। लेकिन इस कोविड के पुलिस विभाग में फैलने से कानून व्यवस्था भी यहाँ प्रभावित दिख रही है। इससे पहले अगर बात की जाए दिल्ली की, तो दिल्ली में भी तिहाड़ जेल में कैदियों समेत वहां का स्टाफ भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया था।
कोरोना की दहशत इस कदर बढ़ गई है कि तमाम घाटों पर गंगा स्नानों पर पाबंदी लगाई गई है। आज मकर संक्रांति है, जिस मौके पर हर साल की तरह घाटों में एक अलग ही अलौकिकता देखने को मिलती है। coronavirus के चलते हरिद्वार जिला प्रशासन की ओर से अब स्नान पर प्रतिबंध किया गया है। मकर संक्रांति पर जहां हर साल गंगा स्नान में एक अलौकिक सी भीड़ देखने को मिलती थी, वहीं इस बार घाट यहां सूने नजर आए। हरिद्वार सीओ सिटी शौखर सुयाल ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि सरकार ने कोविड दिशा निर्देश जारी किए थे, जिसको हम लागू करा रहे हैं। हम लोगों को उन घाटों पर भेज रहे हैं जहां भीड़ को कोविड दिशा निर्देशों के साथ अच्छे से संभाला जा सकता है। जो लोग दूसरे राज्यों से स्नान करने आ रहे हैं उनको मना कर वापस भेजा जा रहा है। इसके अलावा पूरा मेले में क्षेत्र को चार जोन और आठ सेक्टरों में बांटकर अधिकारियों की तैनाती की गई है। गंगा स्नान के प्रतिबंध होने से हर पेड़ी समेत सभी घाट सूने पड़े हैं। इसी बीच सुबह की गंगा आरती में भी केवल चंद लोगों की उपस्थिति यहां दर्ज की गई। सामान्य तौर पर मकर संक्रांति पर बड़ी संख्या में देश भर से श्रद्धालु मां गंगा स्नान करने के लिए हर साल हरिद्वार आते हैं। चूंकि कोरोना संक्रमण के मामले जिले प्रशासन ने इस स्नान को प्रतिबंध कर दिया है, जिसके चलते पूरा हर की पौड़ी का क्षेत्र काफी खाली पड़ा हुआ है। बीते दिनों ट्रेन हादसे को लेकर यहां पर रेल मंत्री का दौरा सामने आया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीकानेर गुवाहाटी गुवाहाटी एक्सप्रेस ट्रेन दुर्घटना में मरने वालों की संख्या बढ़कर नौ पहुंच गई है। मरने वालों में से तीन की अभी शिनाख्त नहीं हो सकी। इसी बीच रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने सुबह घटनास्थल का दौरा किया और जायजा लेने के बाद रेल मंत्री वैष्णव ने कहा कि हादसे की जांच शुरू हो गई है। पीएम नरेंद्र मोदी स्थिति की निगरानी कर रहे हैं और मैं उनके सतत संपर्क में हूं। मैं घायलों की जल्द ही स्वस्थ होने की कामना करता हूं। वहीं हादसे को लेकर पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे एनएफआर के प्रवक्ता ने शुक्रवार को बताया कि बीकानेर गुवाहाटी एक्सप्रेस ट्रेन के 12 डिब्बे गुरुवार को जलपाईगुड़ी जिले के डोमाहानी के पास पटरी से उतर गए थे और उनमें से कुछ पलट गए थे। एनएफआर के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी गुनीमत कौर ने बताया कि हादसे में 36 लोग घायल हुए थे। 23 यात्री यात्रियों का जलपाईगुड़ी के सुपर स्पेशलिस्ट अस्पताल में इलाज चल रहा है। छह को उत्तर बंगाल मेडिकल कॉलेज और सात को मायानुगुरी ग्रामीण अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
एक और निठारी कांड इन दिनों चर्चा में है और सामने आया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महाराष्ट्र के वर्धा जिले से निठारी कांड जैसा ही मामला सामने आया है। दरअसल ये मामला वर्धा के आरवी क्षेत्र के कदम अस्पताल का है। यहां अवैध गर्भपात कराने की जांच करने पहुंची पुलिस ने जब बायोगैस प्लांट की जांच की तो उनके होश उड़ गए। प्लांट में 11 मानव खोपड़ियां और छप्पन भ्रूण की हड्डियां बरामद हुई। पुलिस ने अस्पताल से सोनोग्राफी मशीन का कागज भी जब्त कर लिया है। वहीं पुलिस ने बताया कि 13 साल की लड़की का अवैध गर्भपात कराने के आरोप में अस्पताल की डॉक्टर रेखा कदम को और एक नर्स को भी हिरासत में लिया गया है। वहीं अगर बात की जाए इस मामले के खुलासे को लेकर तो ये उस वक्त हुआ जब 13 साल की एक नाबालिग गर्भवती हुई और कदम हॉस्पिटल में तीस हजार रुपये लेकर उसका अवैध तरीके से गर्भपात कराया गया। इसके बाद पीड़ित लड़की और आरोपी लड़के के माता-पिता के बीच झगड़ा हो गया। मामला पुलिस तक पहुंचा। पुलिस तक पहुंचने पर पूरा खुलासा हुआ और पुलिस ने गर्भपात कराने के आरोप में डॉक्टर रेखा कदम सहित नाबालिग युवक और उसके माता-पिता को भी हिरासत में ले लिया। देश लाइव में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ABSTARNEWS। नमस्कार।